ऑलराइट, आज के वीडियो में Samsung Galaxy S twenty one F E five G या फिर फैन एडिशन इस फोन के कुछ हिडन फीचर्स के बारे में बात करेंगे। कुछ हिडन फीचर्स नहीं, लॉट्स ऑफ हिडन फीचर्स आते हैं इस फोन के अंदर, जो कि आपको भी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी के साथ साथ सैमसंग के हर एक फ़ोन के अंदर ये जो फीचर्स है ये आपको देखने को मिल जाते हैं ऑलमोस्ट सारे फ़ोन में। तो आप अगर सैमसंग के कोई भी फ़ोन इस्तेमाल करते हो तो आप इस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हो। वीडियो आपको पसंद आता है तो एक लाइक कर देना वीडियो देखने के बाद, एंड अगर आपके पास सैमसंग का कोई भी डिवाइस है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि lots of videos are coming for Samsung devices. Okay, तो इस फोन के ऊपर लॉट्स ऑफ सीरीज मैंने बना के रखे हैं अपने चैनल के अंदर। वैसे भी Samsung S twenty one F E five G अभी एक और एक नया वेरिएंट निकला है इंडिया में, जो कि स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट लेकर आता है। सो अगर आप भी इस फोन को परचेज करते हो ट्रिपल एट वर्जन लेके तो सिमिलर टाइप के ही चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगे। ऑल्दो जो मेरे पास वेरिएंट है ये Exynos two one double zero processor वाला वेरिएंट है। अगर आपके पास ट्रिपल एट वाला वेरिएंट है तो सारे सेम फीचर्स ही आपको इस फोन के अंदर देखने को मिलते हैं। अब सबसे पहला जो हिडन फीचर है उसके बारे में मैं बात करूं दोस्तों, बहुत सारे लोग ना स्क्रीनशॉट लेने के लिए सोचते हैं। वैसे सैमसंग के फोन्स में ना तरह तरह के स्क्रीनशॉट देखने को मिलता है। अब इस फोन के अंदर स्क्रीनशॉट लेने के लिए आपको वॉल्यूम डाउन एंड जो पावर बटन है दोनों को एक साथ ऐसे दबाना पड़ता है। Then देखो ये स्क्रीनशॉट हमारा निकल के आया है, इसको टैप करके आपको स्क्रीनशॉट वगैरह देखना है। एंड इसके अंदर बहुत सारे फीचर्स है, आप एडिट वगैरह सब कुछ कर सकते हो। लेकिन मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया टेक्निक दिखाता हूँ। इस फोन में स्क्रीनशॉट लेने के लिए आपको बस अपने हाथ को ऐसे पकड़ना है, ऐसे जो आपको मून जैसा, हाफ मून जैसा शेप है वैसे पकड़ना है और हाथ को ना ऐसे खींच देना है। देखो स्क्रीनशॉट आ गया हमारा। स्क्रीनशॉट आने के बाद आपको यहाँ पे लॉट्स ऑफ ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। आप चाहो तो क्रॉप वगैरह कर सकते हो, एडिट कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर अवेलेबल है। ये बाकी सभी लोगों को पता है, बट ये हाफ मून वाला जो स्क्रीनशॉट है ये एक बहुत ही मिस्टीरियस चीज़ है। नेक्स्ट जो फीचर है इस फ़ोन का वो है स्प्लिट स्क्रीन वाला फीचर। ये बहुत ही एक काम का चीज़ है। अगर आपको दोनों ऐप एक साथ चलाना है तो आप स्प्लिट स्क्रीन का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे जो आइकन आपको दिख रहा है इसमें टैप करके रखना है एंड ड्रॉप हेयर पे ऐसे दबा देना है। तो देखो दो जो एप्लीकेशन आपका ओपन था वो यहाँ पे ओपन हो चुका है, ठीक है। अब एक चीज़ मैं आपको दिखाऊँ, यहाँ से तो ये छोटा बड़ा आप करके इस्तेमाल कर सकते हो, जो कि इसका बहुत ही बढ़िया फीचर है। इसके अलावा भी यहाँ पे आपको और एक ऑप्शन मिलता है, इस थ्री डॉट में आपको टैप करना है। यहाँ पे आपको लॉट्स ऑफ ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आप ऐप को यहाँ से ट्विक कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे आपको एज पैनल पे या फिर होम स्क्रीन पे एंड पेयर करने के लिए भी ऑप्शन दिए जा रहे हैं। तो ये आपको एक एक्स्ट्रा फीचर मिल जाता है इस फ़ोन के अंदर, जो कि भाई दूसरे फ़ोन में ऐसे तो ट्विक करने का ऑप्शन मुझे नहीं देखा इससे पहले, जो कि सैमसंग के फ़ोन्स में आपको मिलता है। देखो एक और बहुत ही बढ़िया फीचर मैं आपको दिखाता हूँ जिससे आपका जो टाइम है ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा बच जाएगा। अगर आप इस ऐप से दूसरे कोई ऐप में, मतलब पिछले ऐप जो ये ऐप इस्तेमाल कर रहे थे इसमें जाना चाहते हो तो आपको सिंपली ना ऐसे डबल क्लिक करना है। देखो ये ऐप ओपन हो गया फिर से। अगर आपको फिर से उस ऐप में जाना है तो यहाँ पे डबल क्लिक करना है। तो देखो ये ऐप ओपन हो गया। तो इससे ना हमें बहुत ज़्यादा टाइम बचता है। नहीं तो क्या करना पड़ता है, यहाँ पे जाके टैप करो फिर यार ऐप आएगा, तो ये एक स्लो प्रोसेस होता है। उससे अच्छा आप इसको डबल क्लिक करो और अपना जो ऐप है ओपन हो जाता है। इसके बाद और एक जो फीचर है वो है फ्लोटिंग स्क्रीन। मतलब मैंने इस ऐप को ओपन किया, ये यूट्यूब ओपन हो जाने के बाद इसको मैं बंद कर देता हूँ। Then यहाँ पे चलते हैं एंड इसमें आपको ऐसे टैप करके रखना है।
तो यहाँ देख सकते हो drop air pop up the view, यहाँ पे देखो ये फ्लोटिंग विंडो टाइप का ओपन हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लॉट्स ऑफ फीचर्स देखने को मिलते हैं। आप चाहो तो इसको रिसाइज वगैरह कर सकते हो, बहुत कुछ कर सकते हो एंड एक ही साथ आप दोनों ऐप्स को साइमल्टेनियसली यूज़ कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, दूसरा और एक ऐप यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ये देखो यूट्यूब जो है यहाँ पे छोटा टाइप का सेव हो गया। आप चाहो तो इसमें टैप करके बड़ा कर सकते हो और आप इसको ना ऐसे रिसाइज भी कर सकते हो। ये देखो, तो आपको जब ज़रूरत पड़ेगा डुअल ऐप का इस्तेमाल करने का तो यार ऐसा ये फ्लोटिंग स्क्रीन वाला जो फीचर है वो मुझे बहुत ही सही लगता है। अब ये जो मैं फीचर आपको दिखाने जा रहा हूँ ये एक बहुत ही बेहतरीन एंड बहुत ही बढ़िया फीचर है। लाइक इसको आप हिडन फीचर बोल सकते हो, बहुत लोगों को पता ही नहीं है इसके बारे में। तो मैं ये जो volume up and down button है इसको एक बार प्रेस करता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो वॉल्यूम बार है आ गया है, थ्री डॉट दिख रहा है, टैप करो। यहाँ पे आपको सेटिंग देखने को मिलता है तो इसमें टैप करो। इसके बाद आप यहाँ पे फिर से थ्री डॉट जो मिलता है उसमें टैप करो। आपको मीडिया वॉल्यूम लिमिट देखने को मिलेगा, इसमें टैप करो। फिर यहाँ पे ये जो है बाय डिफॉल्ट ऑफ होके आता है सबके फ़ोन में, आपको ये ऑन कर देना है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो वॉल्यूम लिमिट जो है उसको आप बढ़ा सकते हो। अब मैं बता दूं आपके फ़ोन में डुअल स्पीकर मिलता है, यहाँ पे एक स्पीकर है, ऊपर में एक स्पीकर मिलता है। तो आपको अगर स्पीकर का साउंड थोड़ा सा कम लगता है तो आप सैमसंग के फ़ोन में इसके जो स्पीकर का इंटेंसिटी है उसको बढ़ा सकते हो। आप फुल मत कर देना, आपके फ़ोन के लिए थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। आप इतना तक रख सकते हो, लाइक सेवेंटी परसेंट तक आप बढ़ा सकते हो। तो ये एक बहुत ही अच्छा हिडन फीचर है एंड इसके बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर जो साउंड सुनने को मिलेगा वो बहुत ही लाजवाब होगा। अब यहाँ पे आपको और एक एक्स्ट्रा ऑप्शन मिल जाता है, वॉल्यूम पिन लिमिट मिलता है। यहाँ से आप पिन सेट कर सकते हो, मतलब वॉल्यूम बढ़ाने के लिए, कमाने के लिए जो पिन सेट करना पड़ता है, ये एक बहुत ही अच्छा सिक्योरिटी है, आप चाहो तो इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अब ये जो फीचर मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत सारे लोग अपने फ़ोन के अंदर जो वॉलपेपर है वो लगाते हैं, तो मैं भी यार अपने फ़ोन के अंदर जो वॉलपेपर है उसको लगाने चलूँगा। यहाँ पे वॉलपेपर एंड स्टाइल मिलेगा, टैप करने के बाद तो आप इसके अंदर चले जाना एंड उसके बाद आपको चेंज वॉलपेपर में क्लिक करना है। एंड ये सिंपल चीज़ है, सभी लोगों को पता है, ठीक है। तो मैं कलर्स के अंदर घुसता हूँ, यहाँ पे देखो लॉट्स ऑफ कलर्स देखने को मिल जाते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से ये वाला कलर चूज़ कर लेता हूँ। और सभी लोगों को पता है ऐसे कलर चूज़ किया जाता है, ऐसे आपको अपना जो बैकग्राउंड है वो फ़ोन के अंदर वॉलपेपर वगैरह लगाना पड़ता है। तो बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता है कि इसके नीचे कलर भी देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे कलर सेटअप आप कर तो सकते हो, बट मैं आपको बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाऊँ, यहाँ पे स्टाइल मिलता है। यहाँ पे आपको लॉट्स ऑफ स्टाइल्स देखने को मिल जाते हैं। ये बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं और सोचते हैं कि हमारे फ़ोन के अंदर यार दो ही तीन ही वॉलपेपर मिलते हैं, उससे ज़्यादा वॉलपेपर कहाँ है। आप यहाँ पे आओ, कलर चूज़ करो अपने हिसाब से, मैं ब्लैक कलर लेता हूँ और देखो मैं कितना एक बढ़िया वॉलपेपर बनाऊँगा आप लोगों के लिए। स्टाइल चूज़ करता हूँ यहाँ से एंड then मैं यहाँ पे आता हूँ और इसको मैं अपने फ़ोन के अंदर ना सेव कर लेता हूँ। तो देखो मैंने जो वॉलपेपर सेट किया ये दिखने में कुछ नथिंग फ़ोन टाइप का लग रहा है और आप इसके अंदर लॉट्स ऑफ कस्टमाइजेशन कर सकते हो क्योंकि वन you आई के अंदर बहुत सारी चीज़ें मिलते हैं। लाइक विजेट्स का तो बहुत ही कुछ देखने को मिल जाता है। देखो स्मार्ट सजेशन मिलता है, यहाँ पे आपको एंड्रॉयड थर्टीन का ईस्टर एग वगैरह मिल जाता है, बिक्सबी वर्जन मिल जाता है। तो आप कुछ भी चाहो तो इसके अंदर ऐड कर सकते हो। लाइक अभी मैं क्या करता हूँ, इसको ना ऐड कर देता हूँ। ये देखो ये बैटरी है और ये यहाँ पे सेव हो गया। तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं ना, इसमें बहुत ऑप्शन है तो इतना तक ही छोटा होता है। तो टाइप ऑफ नथिंग फ़ोन की तरह आप इसको सेट कर सकते हो। देखो तो देखो दिखने में पूरा नथिंग फ़ोन टाइप का ही लग रहा है। तो आप ऐसे कस्टमाइजेशंस कर सकते हो यार अपने फ़ोन के अंदर। अब बहुत सारे लोग बताते हैं कि भाई हमें यार उतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं मिल पाता है स्पीकर के अंदर, एंड हम जब गेम खेलते हैं तो लगता है कि यार नहीं चलो ठीक नहीं है। तो मैं आपको एक चीज़ दिखा दूँ, पहले तो ये है कि आप अपने फ़ोन के अंदर जो डॉल्बी एटमोस वाला ऑप्शन है इसको आप ऑन कर दो, ठीक है। यहाँ से क्या होगा, अपने फ़ोन का जो स्पीकर है उसमें डॉल्बी वर्जन का एक एनहेंसमेंट सुनाई देगा, जिससे अपना स्पीकर का जो साउंड है बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा। इसके बाद और एक टिप्स मैं आपको दिखाता हूँ, जब आप गेम खेलते हो तो इस चीज़ का ज़रूर फॉलो करना। साउंड एंड वाइब्रेशन में चलो, नीचे में जाओ, आपको यहाँ पे मिल जाएगा साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स। यहाँ पे आओगे देख सकते हो डॉल्बी एटमोस जो है वो ऑटो हो गया है, ठीक है। आप यहाँ पे मूवी, म्यूजिक, वॉइस करके जो भी चाहो कर सकते हो, बट यहाँ पे आपको फोकस करना है। यहाँ पे डॉल्बी एटमोस फॉर गेमिंग दिखा है, इसको आपको ऑन कर देना है। बहुत सारे फ़ोन में ऑफ आते हैं बाय डिफ़ॉल्ट जब आप नया फ़ोन खरीदते हो, तो इसको ना ऑन कर देना, ठीक है। इसके बाद और एक जो फीचर मैं आपको दिखाऊंगा, ये बहुत ही लोगों को नहीं पता है। अगर अंदर में देखोगे, ठीक इस वाले सेटिंग के नीचे में देखोगे तो यहाँ पे एडाप्ट साउंड मिलता है, इसमें टैप करो एंड यहाँ पे जो आपको ऑप्शंस मिलते हैं आप सोच भी नहीं सकते हो कि ऐसा ऑप्शंस फ़ोन में होते हैं। नीचे में जाओगे तो यहाँ पे देख सकते हो आपको लिखा गया है एडाप्ट साउंड। ये जो चीज़ है ना, ये लोगों के हिसाब से साउंड सेट करता है फ़ोन के अंदर। बहुत लोग बोलते हैं भाई हम लोग फ़ोन में बात करते हैं हमें कुछ सुनाई नहीं देता है, क्या यार स्पीकर ख़राब हो गया। ऐसा कोई बात नहीं है, आप इस वाले ऑप्शन पर आओ, इसके बाद यहाँ पर आपको एडाप्ट साउंड में क्लिक करना है। देख सकते हो only calls, only media and media and calls. आपको मीडिया एंड कॉल में फिट कर देना है क्योंकि हर जगह पे हमें ये जो साउंड है अच्छा सुनने को मिले। इसके बाद यहाँ पे नीचे में देखोगे तो आपको बहुत ज़्यादा ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। पहला बात है ऑफ है, ये आपके फ़ोन में भी ऑफ रहेगा। नो बूस्ट लिखा है, मतलब आपका जो साउंड है वो कम ही सुनाई देता होगा आपको, है ना। आप नीचे में देखोगे under thirty years old boost high frequencies लिखा गया है, thirty to sixty years old, over sixty years old, मतलब आपको अपनी एज के हिसाब से अपने फ़ोन के अंदर साउंड सुनाई देंगे, ठीक है। इसको ना बेसिकली आप अपने एज के हिसाब से फिक्स कर लेना, तब जब भी कोई कॉल करेगा या फिर कोई भी टाइम पे आप मीडिया यूज़ करते हो, कुछ भी देखते हो, तो अपने एज के हिसाब से ही आपको सब कुछ सुनाई देगा। इतना सब करने के बाद तो आपके फ़ोन के अंदर स्पीकर्स वीकर्स सब ठीक हो जाएंगे। इसके बाद जो फीचर दिखाऊंगा ना, बहुत लोगों को पता ही नहीं है इसके बारे में और बहुत लोग जानते ही नहीं है कि ये क्या चीज़ है, बट कुछ कुछ लोग जानते हैं, महान लोग, comment करके बताओ आप लोग जानते हो तो फिर। तो यहाँ पे आपको सिंपली नोटिफिकेशन में टैप करना है एंड then आपको यहाँ पे चले जाना है नोटिफिकेशन पॉपअप स्टाइल के अंदर। यहाँ पे आपको डिटेल में सेट किया हुआ मिलेगा पहले से अपने फ़ोन के अंदर। Then आपको ना ब्रीफ कर देना है। ब्रीफ करने के बाद यहाँ पे एज लाइटिंग स्टाइल दिख रहा है, इसमें चले जाना है। जाने के बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे अगर आपके पास कोई मैसेज आता है तो आप यहाँ से लॉट्स ऑफ कस्टमाइजेशन कर सकते हो। मैं आपको दिखा देता हूँ। पहला जो चीज़ है बेसिक है, यहाँ से देखो आप, यहाँ से कोई मैसेज ऐसे आता है तो ऐसे एज लाइटिंग होगा, दिखाई दे रहा है एज जो लाइटिंग कर रहा है। इसमें टैप करोगे बबल दिखाई देंगे, देखो यहाँ पे बबल दिखाई देता है, ये देखो।
Then ये जो सबसे बेस्ट है ये मैं आपको दिखाता हूँ, ग्लिटर। ये देखो आर जी बी ब्रीथनिंग हो रहा है यहाँ पे। अगर आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन आता है तो ऐसे ग्लिटर ब्रीथनिंग होगा। देखो मुझे बहुत लोग बोलते हैं कि इस फ़ोन के अंदर टच इशूज़ है, एक बार में ये ऊपर नहीं आता है, कभी कभार तो यार खींचने पे ना ये नीचे नहीं जाता है, ऊपर नहीं आता है। तो बहुत लोग टच इशूज़ के बारे में बोलते हैं। तो देखो ऐसे इशूज़ आपको देखने को मिल सकते हैं। तो इस फ़ोन के अंदर टच इशूज़ को भी फिक्स करने के लिए एक मैं आपको बहुत ही बढ़िया चीज़ दिखाता हूँ। आपको डिस्प्ले के अंदर चले जाना है, then आपको थोड़ा सा नीचे जाना है। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, मैं आपको दिखाता हूँ, टच सेंसिटिविटी करके। तो इस वाले ऑप्शन को आपको ऐसे ऑन कर देना है, ठीक है। ये ऑन हो गया। अब अपने फ़ोन के अंदर आप सिंपल टच करो, आपका जो सेंसिटिविटी है बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। एंड भाई आप जो भी करो अपने फ़ोन के अंदर, तो मेरे ख्याल से इस बार कोई टच इश्यूज देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो इसका ज़रूर इस्तेमाल कर लेना। इसके बाद जो फीचर मैं आपको दिखाऊंगा ये एक बहुत ही बढ़िया फीचर है। आपको एक्सेसिबिलिटी के अंदर आना है एंड यहाँ पे आने के बाद एडवांस सेटिंग में चलोगे तो यहाँ पे आपको बहुत कुछ देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो चीज़ है मैं आपको फ्लैश नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। सबसे पहले कैमरा फ्लैश नोटिफिकेशन ये जो है इसको आपको ऑन कर देना है। तो जब भी आपके फ़ोन में कोई नोटिफिकेशन आएगा तो इससे ना आपका फ्लैश जो है वो फ्लैश होने लगता है। तो बहुत लोग बोलते हैं कि भाई सैमसंग के पुराने फीचर्स तो यार चले ही गए, अब नहीं है फ़ोन के अंदर। वैसा कोई बात नहीं है, अगर इस वाले स्विच को ऑन करोगे तो इस फ़ोन में भी फ्लैश होगा, जो कि सैमसंग के कुछ अलग सीरीज़ में देखने को मिले थे इससे पहले। नेक्स्ट यहाँ पे ही आपको एक्सेसिबिलिटी के अंदर में विजिबिलिटी एनहेंसमेंट देखने को मिलता है। अब यहाँ पे अगर आप आओगे तो आपको दो चीज़ इसके अंदर इस्तेमाल करना है, बहुत बढ़िया है। एक है रिमूव एनिमेशन, इसको टैप करो। अपने फ़ोन के अंदर जितने भी एनिमेशन है वो देखो बंद हो गए। एक टाइप के ना डेवलपर मोड में जब हम लोग एनिमेशन को one X zero point zero one X ऐसे करते थे तब हमें ऐसा देखने को मिलता था। तो एनिमेशन वगैरह एक टाइम पे ना चला ही गया है, देखो कोई एनिमेशन नहीं है। अगर मैं कोई ऐप को भी यहाँ से ओपन करता हूँ तो डायरेक्ट ओपन होता है, ठीक है। तो ये एक बहुत बढ़िया चीज़ है। बट आ, मुझे ना पर्सनली थोड़ा सा एनिमेशन पसंद है क्योंकि वन you आई का एनिमेशन थोड़ा ज़्यादा बेटर स्मूथ होता है। देखो ये ऐसे टाइप के एक एनिमेशन शो हो रहा है ना, आ, इससे ना बैटरी भी सेव होता है। आ, मैं पर्सनली बता रहा हूँ, मुझे पता है इसके बारे में। Then जो नेक्स्ट चीज़ है इसके नीचे में ही वो है reduce transparency and blur. Blur and transparency जो है वो बहुत कम हो जाएगा, मतलब अगर आपको ब्लर थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो इसको आप ऑन कर सकते हो। देखो यहाँ पे अब ये जो फीचर मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ ये सभी लोगों को पसंद आएगा, because हम में से सब लोग ही ऑलमोस्ट फ़ोटो खींचना पसंद करते हैं और इस वाले फ़ोन से तो ज़रूर करते हैं because इसका कैमरा बहुत सही है। आपको गैलरी वाले ऑप्शन में जाना है, कोई एक फ़ोटो निकाल लेना है। यहाँ पे आपको नीचे में थ्री डॉट देखने को मिल जाएगा एंड यहाँ पे ही आप देख सकते हो सेकंड में रिमास्टर पिक्चर दिखाई दे रहा है, तो इसमें आपको टैप करना है एंड ये ऑटोमेटिकली रिमास्टर कर देता है पिक्चर को, मतलब एक कलर एनहेंसमेंट कर लेता है। ये बिफोर था, ठीक है, और ये आफ्टर है। आप यहाँ से चेक कर सकते हो कितना डार्क शेड है मेरे मुंह के अंदर एंड ये धीरे धीरे देखो ये बिफोर वाला है, ये आफ्टर वाला है। तो आप यहाँ से चेक करो कितना अच्छा कलर एनहेंसमेंट ये कर देता है।
लास्ट में जो फीचर आपको दिखाने वाला हूँ ये बहुत लोग नहीं जानते हैं, इसको ज़रूर यार इस्तेमाल करो क्योंकि हर एक सैमसंग के फ़ोन में ये जो फीचर है नहीं मिलता, इस फ़ोन में मिलता है। स्टोर मिलता है, इसको ओपन करो एंड जो गुड लॉक नाम का एप्लीकेशन है इसके अंदर आओ। इस वाले एप्लीकेशन के अंदर आपको जो जो चीज़ें मिलते हैं ना, एक नेक्स्ट लेवल का चीज़ है। आप यहाँ से आप वंडर आइलैंड जैसे फीचर का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा लॉक स्टार देख सकते हो, यहाँ पे लॉक स्क्रीन में मोर चीज़ें ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आपको की स्केप देखने को मिल जाता है, तो देख सकते हो ये जो चीज़ें है ना ये नेक्स्ट लेवल की चीज़ें है, देख सकते हो एक के बाद एक। ज़रूर इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करो, आपका फ़ोन बहुत बढ़िया हो जाएगा एंड दिखने में भी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगेगा। तो ये थे बहुत सारे कूल फीचर्स इस फ़ोन का। आप लोगों को ये जो फीचर्स है कैसा लगा ज़रूर बताना, और आपको सबसे ज़्यादा अच्छा और पसंद आया कौन सा फीचर वो भी आप comment करके मुझे comment बॉक्स में बता दो। इस फ़ोन के ऊपर दूसरे वीडियोस बहुत जल्दी आएंगे because Android fourteen आने वाला है इस फ़ोन के ऊपर एंड मैं उसके ऊपर वीडियो बहुत जल्दी बनाऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप एंड्रॉइड फोर्टीन के वीडियोज़ देखना चाहते हो तो। लग रहा है ना नथिंग फ़ोन जैसा।